आप सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज हम बनाने जा रहे हैं अरबी की सब्ज़ी, वो भी तरीदार। आप सूखी सब्ज़ी भी बनाना चाहते हैं तो आप इसमें पानी मत मिलाइए और इसको थोड़ा सा ही पानी मिलाकर पकाएँ। तो मैंने एक कढ़ाई में ले लिया है दो चमचा तेल और इसमें अब हम कटी हुई अरबियों को तलेंगे। मैंने अरबियाँ पहले ही काट कर रख ली थी। अरबी हम अच्छी तरह से तलेंगे ब्राउन होने तक। जब तक ये ब्राउन होगी हम इसको थोड़ा सा चलाते रहेंगे। ब्राउन होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तीन से चार मिनट लगेंगे और ये हमारी ब्राउन हो जाएगी। जब तक हम ये अपना मसाला तैयार कर लेंगे। मैंने दो टमाटर, चार प्याज, हरी मिर्च, छिला हुआ लहसुन, आधी अदरक, एक इंच करीब ले ली है और एक नींबू भी लिया है जो हम बाद में डालेंगे। अब मैंने मसालों को पीस लिया है। प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट मैंने अलग से पीसा है और टमाटर को हम अलग से पीसेंगे। अब मेरी ये अरबियाँ तल कर ब्राउन हो गई हैं, इनको अब हम निकाल लेंगे। जब ये थोड़ी क्रिस्पी सी हो जाए तो आप इनको निकाल लें। हमारा तेल पहले से ही गर्म हो गया है तो हम इसी में ही एक चम्मच जीरा डालेंगे और एक चम्मच अजवाइन। आप चाहें तो क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं और घटा भी सकते हैं। मैंने आधा चम्मच अजवाइन और आधा चम्मच जीरा लिया है। अब हमारा तेल पहले से ही गर्म था तो इसलिए मैंने प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट इसमें मिला लिया है। इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब मैंने इसे दो तीन मिनट तक भून लिया है। इसके बाद हम इसमें पीसे हुए टमाटर मिलाएंगे। मैंने ये टमाटर इसमें डाल लिए हैं। अब हम इसे दो तीन मिनट तक चलाते रहेंगे। जब ये भुन जाए तो हम इसमें मसाले डालेंगे। ये देखिए, मैंने अच्छी तरह से इस मिक्सचर को मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच नमक और आधा छोटी चम्मच हींग, हल्दी अच्छी तरह से मिला लेंगे। आप ये अपने टेस्ट के अनुसार भी ले सकते हैं। ये देखिए, मैंने अब इसमें सारे मसाले डाल दिए हैं। मैंने थोड़ी सी आधा चम्मच करीब छोटी हींग भी डाली है। हींग से यह है कि ये गैस नहीं बनाती। अगर हम इसमें हींग और अजवाइन डालेंगे तो ये हमारा पेट भी ख़राब कर सकती है और गैस बन जाती है। बहुत से लोगों को नहीं बनती है, बहुत से लोगों को बन भी जाती है।
अब मैंने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हमें ऐड करना है अमचूर। अमचूर आप डालें या डालें, आपकी मर्ज़ी, पर इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अमचूर डालने के बाद मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और जो हमारे अरबी रखी हुई थी तल के ब्राउन, वो हमने इसमें डाल दी है। अरबी तो हमारी पहले ही गल चुकी है क्योंकि इसको हमने तल लिया था, तो इसमें अब ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा बनने में। इसमें हम हम पानी ऐड करें। मैंने मसाले वाले जार से ही पानी डाला है। हम तरीदार सब्ज़ी बना रहे हैं तो पानी थोड़ा हम ज़्यादा लेंगे। तो देखिए, आपको कम लेना है कम ले सकते हैं, लेकिन मेरे को तरीदार सब्ज़ी बनानी है तो हम थोड़ा तरीदार सब्ज़ी ही बनाएंगे। हमारे घरों में कोई सूखी सब्ज़ी खाता है तो कोई तरीदार सब्ज़ी खाना पसंद करता है, तो इसलिए अगर आपको सूखी सब्ज़ी खानी है या बनानी है तो इसमें पानी को ना डालें। अब ये मैंने ढक के रख दी है 10 से 15 मिनट तक इसको हम पकने देंगे। अब देखेंगे हमारी सब्ज़ी बनी या नहीं बनी। देखिए अब हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है और इसकी तरी भी थोड़ी गाढ़ी हो गई है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा कसूरी मेथी। मैंने कसूरी मेथी आधा चम्मच ली है क्योंकि ये टेस्ट को बहुत अच्छा कर देती है। और बनने के बाद हम इसमें एक नींबू निचोड़ेंगे। नींबू का रस आप ज़्यादा या कम भी ले सकते हैं। मैंने पूरा एक नींबू लिया है, आप आधा या आधे से ज़्यादा भी ले सकते हैं। और अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करके एक दो मिनट तक चलाते हुए हमें ये पकानी है। अब हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है तो मैंने इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डाल दिया है। ये देखिए हमारी सब्ज़ी में कलर भी आ गया है और ये बहुत टेस्टी भी बनी है। इसमें हम धनिया डालेंगे और उसके बाद हमारी सब्ज़ी खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। अब हमारी arbi ki swadisht sabzi बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आई तो प्लीज़ कमेंट कर कर ज़रूर बताएं और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय ज़रूर करें। धन्यवाद।